यहां के मेयर श्रिमान राम गोपाल मोहले जी, शहर के अद्धिक्ष श्रिमान प्रदीप अग्रहरी जी, चुनाव के संयोजक श्रिमान अशोग धवन जी, पुर्व शहरत दक्ष श्रिमान प्येस जोशी जी, सहसंयोजक श्रिमान दयासंकर दयालू जी और वारानसी दक्षिन से भारतिये जनता पार्टी के युवा उमिद्वार, सिमान निलकंट तिवारी जी, और विशाल संध्या में पदारे हुए, काशी के मेरे प्यारे भाईयों और बहनों। आज तो काशी ने कमाल कर दिया। जब चुनाव गोशिट हुआ। अनेक स्थानों पर जाने का मुझे आउसर मिला। और आज जब इस काशी की पवित्र धरती पर मेरे कार्षेत्र में आप सब के बीच आने का सवखाग मिला है तब, एक बार आप सब हमरी साथे जोर से बोली। हरा हरा महा देव। हरा हरा महा देव। हरा हरा महा देव। भारात माता की जार। भारात माता की जार। ऐजा उपस्तित सब लोगन के हमार प्रणामभा। हम आएनी हाँ तो बाबा विश्वना दर्शन करके फिर से सवखाग ये मिला लहा। और एक रियालावा काशी के कोतवाल बाबा काणवे भैरों के दर्शन भी पहली बार भैल हो। और इदूनू सोभाग्य हमके आप लोगन की आशिरवात से ही प्राप्त हो इलहा। ऐसे काशी के सब गुरु देवन के हमार प्रणामबा भाई ये बहनों। अब आप मुझे बोलने दीजिये क्योंकि मुझे यहां से सीधा एरपोर्ट जाकर के दिल्ली के लिए प्रस्थान करना है। मैं उत्तर प्रदेश भार्तिय जनता पार्टी का और काशी बीजेपी का रुदेश से आभार व्यक्त करता हूं कि उन्होंने मुझे आप सब के दर्शन का अउसर दिया। पार्टी की इच्छा थी कि मैं बनारस लोगसभा छेत्र में एक रेली को संबोधित करूँ। मैंने पार्टी को विनंती की कि काशी मेरा लोगसभा का छेत्र है। मैं आओ या ना आओ आओ आप तो चुनाव जीतने ही वाले हो। लेकिन यहां के साउसत के नाते, यहां के जनपरतीनी जी के नाते, जनता जनारदन के दर्शन करने का मुझे सौभाग्य मिलना चाहिए। मेरे मन में एक और कशक भी बड़ी दिनों से पड़ी थी। जब मैं लोगसभा का चुनाव लड़ा, नामांकन भरने के लिए आया। मैं यहां के लिए नया था। मेरे लिए बहुत आवशक था कि मैं पूरे शेत्र में कम तकम एक बार भ्रमन करूँ। लेकिन पूरे देश का जिम्मा इतना बड़ा था कि वो संभव नहीं था। तो तय किया था कि जब दिन मैं नामांकन भरने जाऊंगा उसी दिन वही पर एक रेली करूंगा। और बाद में मतदान के एक दो दिन पहले आकर के एकाथ दो स्थान पर जाऊंगा। लेकिन मुझे दुख के साथ कहना पड़ेगा शायद हिंदुस्तान मैं एक पहला व्यक्ति ऐसा था जो चुनाव लड़ रहा था यहीं से चुनाव लड़ रहा था। लेकिन उस समय के इलेक्शन कमिशन ने यहां के इलेक्शन कमिशन जो अधिकारी से उन्हों ने मुझे सभान नहीं करने दी थी। नामांकन के बाद जो रेली करनी थी पहले परमिशन दी थी तैयार्या हो चुकी थी लेकिन पता ने उन पर क्या दबावाया। उन्होंने मेरी रेली कैंसल कर दी अब मैं नियमों का पालन करने वाला इंसान रहा हूं। मैं हाज जोड़ करके चला गया। जब मतदान के दीन थे एक दो दिन पहले समय मांगा तब भी इलेक्शन कमिशन ने काशी में मुझे जन संपर करने से मना कर दिया। सभा करने से मना कर दिया। तब से मेरे मन में कसक थी कि काशी ने मुझे पर इतना बड़ा उपकार किया। मैं जन संपर नहीं कर पाया। अपनी बात कभी नहीं बता पाया। उसके बावजुद भी। काशी के लोगों ने मुझे पर इतना प्यार बर्साय इतने आशिरवाद दिये। और भारी बहुमत से मुझे विजयी बनाया। और तब से मैं चाहता था कि मैं समय निकाल करके काशी की जनता के दर्शन करने का आउसर लूंगा। और लोक्तंत्र का ये पर्व चुनाव इससे बड़ा कोई मौका नहीं होता है। तो मैंने पांटी से आगर किया कि मैं जरा जाना समय काशी में लगाना चाहता हूं। हर किसी के दर्शन करना चाहता हूं। और आज जब भोले बाबा के पास चाह रहा था। जब काशी में लगाना चाहता हूं।